बच्चों हम करेंगे 7.3 लीफ। देखिए क्या लिखा है, लिखा है observe the leaves of some plants around you and draw them in your notebook. ठीक है, आसान काम है, पत्तियों को देखना है और ड्रॉ करना है अपनी नोटबुक में। आगे क्वेश्चन है कि are all the leaves of same size, shape and colour. तो इसका आंसर तो आपको पता ही है कि ऐसा हो नहीं सकता कि सारे plants की जो पत्तियाँ हैं वो एक जैसे साइज की हों या एक जैसी शेप की हों या एक जैसा कलर हो। ठीक है, तो इसका आंसर होगा no. All the leaves of, uh, uh, all the leaves of, uh, different plants are not same in size, shape and color. तो यहाँ तक तो सब कुछ सिंपल है, आसान है। आगे देखते हैं। आगे लिखा है how are leaves attached to a stem, कि जो लीफ है, जो लीव्स हैं, पत्तियाँ हैं, वो stem से कैसे जुड़ती हैं, कैसे जुड़ी हुई होती हैं, कौन उनको कनेक्ट करता है। तो उसका आंसर है the part of leaf by which it is attached to the stem is called petiole. Petiole यानी डंठल, हिंदी में डंठल बोलते हैं उसे, पेटियोल। तो जो पत्तियाँ हैं वो पेटियोल के साथ, stem के साथ कनेक्ट होती हैं, जुड़ी हुई होती हैं। आगे लिखा है the broad green part of the leaf is called lamina. तो जो ब्रॉड, जो पूरा जो हरा वाला पार्ट होता है पत्ती का, उसे बोलते हैं lamina. And can you identify these parts of the leaves in plants around you? तो ये जो पार्ट्स हैं, पेटियोल, लेमना, क्या आप इनको आइडेंटिफाई कर सकते हो? तो yes, very easy. Do all the leaves have petioles? क्या हर लीव्स में पेटियोल्स हैं? तो आंसर होगा, uh, most of the leaves have. ठीक है, क्योंकि वेरिएशन बहुत ज्यादा है तो हो सकता है कोई एक आधी ऐसी स्पीशीज हो जहाँ पे पेटियोल ना भी हो, बट ज्यादातर में तो है। यस, क्लियर, ओके। तो most of the plants leaves are attached with petioles, ठीक है, टू दी stem. क्लियर हुआ? ओके।
ये देखिए यहाँ पे एक लीफ दे रखी है और लीफ में जो चीजें अभी हमने डिस्कस की वो दे रखा है। एक दे रखा है लैमना, ये जो ग्रीन पार्ट है पूरा green portion that is lamina and, uh, this is stem, और ये stem के साथ अटैच है हमारी लीफ, uh, पेटियोल के साथ। ठीक है, ओके। आगे लिखा है let us get to know the leaf better by taking, taking its impression, and if you thought that leaves cannot shine, here is an activity which will make you think again. तो चलो थोड़ा सा और जानते हैं पत्ती के बारे में, और उसके लिए पत्ती का इंप्रेशन लेना पड़ेगा। और आपको लगता है कि भाई पत्ती का इंप्रेशन लेना आसान नहीं है, तो नीचे एक एक्टिविटी दे रखी है, वो एक्टिविटी करिए और आपकी ये जो सोच है कि पत्ती का इंप्रेशन लेना आसान नहीं है वो बदल जाएगी। यानी कि, अ, पत्ती का इंप्रेशन हम आसानी से ले सकते हैं। समझ आया? ओके, ठीक है, चलो फिर एक्टिविटी पढ़ें थोड़ी सी। ओके, तो एक्टिविटी में बच्चों सबसे पहला जो लिखा हुआ है वो ये है कि put a leaf under a white sheet of paper और a sheet in your notebook. आपको एक पेपर लेना है, व्हाइट शीट मिल जाती है अच्छी बात है, नहीं तो अपनी नोटबुक का पेपर भी चलेगा। और उसके नीचे एक पत्ती रखनी है, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, hold it in place as shown in the figure 7.9। ये जो फिगर है नीचे, इसके हिसाब से आपने रखना है। ये जो पेपर है इसके नीचे एक पत्ती है और इस पेपर को देखो किस तरीके से हाथ के साथ होल्ड किया हुआ है, ओके। और दूसरे हाथ से आप एक पेंसिल लेके उसका इंप्रेशन लेने की कोशिश कर रहे हैं। क्लियर हुआ? ओके। आगे लिखा है hold your pencil tip sideways and rub it on the portion of paper having the leaf below it. And did you get an impression with some lines in it? Are they similar to those on the leaf? तो क्या आपको इंप्रेशन मिला? आंसर होगा यस। क्या ये सिमिलर है लीफ के साथ? आंसर होगा यस। ठीक है, तो ये बहुत आसान है, इसे आप बड़ी आसानी से खुद ब खुद कर सकते हैं। और ये बहुत, अ, इसमें कोई किसी तरीके का, अ, डेंजर भी नहीं है कि भाई किसी बड़े की हेल्प की जरूरत है आपको, तो यू कैन डू योरसेल्फ।
आगे लिखा है कि these lines on the leaf are called veins. ठीक है, and, uh, do you see a prominent line in the middle of the leaf, and this is called the midrib. और जो बीच में जो एक बड़ी लाइन है उसे कहते हैं मिडरिब। तो वेन्स, मिडरिब। आगे लिखा है the design made by veins in a leaf is called leaf venation. Okay, and if this design is net like on both side of the midrib, the venation is called reticulate. ठीक है, तो उस केस में क्या कहलाएगा ये? रेटिकुलेट वेनेशन। हम्म, और दूसरे केस में in the leaves of, uh, grass you might have seen that the veins are parallel to one another and this is parallel venation. ठीक है, तो एक हो गया रेटिकुलेट और एक हो गया पैरेलल। क्लियर? रेटिकुलेट और पैरेलल। इसके बाद आगे देखते हैं आगे क्या लिखा है। आगे लिखा है okay, observe the venation in as many leaves as you can without removing them from the plant and draw the pattern and write. अब जितनी लीव्स का आप इंप्रेशन ले सकते हैं ले लो, बिना प्लांट से तोड़े, और उनको अच्छे से आप ऑब्जर्व करो। ठीक है, क्या मिलेगा ऑब्जर्व करने के बाद? देखिए, जब आप ऑब्जर्व करेंगे तो उसके बाद name of some plants having, uh, reticulate and parallel venation, और उसके बाद जो अलग-अलग plants आपने ऑब्जर्व किए, लीफ ऑब्जर्व किए, उनके बारे में बताना है कि उनकी लीफ रेटिकुलेट है, रेटिकुलेट वेनेशन के साथ है या पैरेलल वेनेशन के साथ है। ठीक है, आ, मैं आपको एक बार समझाने की कोशिश करता हूँ कि रेटिकुलेट में क्या होता है कि एक मिड रिब होती है और उसके साइड में इस तरीके से रिब्स होती हैं। ओके, तो ये जो स्ट्रक्चर है ये कहलाता है आ, कौन सा? हाँ, ये कहलाता है, आ, रेटिकुलेट। और जिसमें इस तरीके से पैरेलल रिब्स होती हैं सॉरी रिब्स नहीं, veins, sorry sorry, this is veins. तो इसको कहते हैं पैरेलल वेनेशन। ठीक है, यहाँ भी मैंने शायद रिब भी बोला था, तो वो रिब नहीं है, वो वेन्स है। क्लियर हो गया? ओके, वो मिड रिब के चक्कर में थोड़ा सा कंफ्यूजन हो गया। ओके, आगे देखते हैं। आगे लिखा है shall we now find out some of the functions of a leaf. तो अब स्ट्रक्चर तो हमने डिस्कस कर ही लिया है, तो चलो अब फंक्शन डिस्कस करते हैं। तो क्या फंक्शन है? एक्टिविटी फोर है। ओके, तो बच्चों ये लिखा है इसमें कि we will require a herb, two transparent polythene bags and thread, and do this activity during daytime on a sunny day. Use a healthy, well-watered plant that has been growing in the sun. Enclose a leafy branch of the plant in a polythene cover and tie up its mouth as shown in figure. Figure अभी देखेंगे हम. And tie up the mouth of another empty polythene cover and keep it also in the sun. समझ आया? तो आपको एक herb प्लांट लेना है, शॉर्ट प्लांट जो होता है, और ये प्लांट ऐसा होना चाहिए जो वेल वाटर्ड हो, मतलब उसमें अच्छे से उसको आपने पानी दे रखा हो पहले से, ऐसा ना हो कि भाई, अ, पहले से ही पानी की कमी है उस प्लांट को। और दूसरी चीज़ ये है कि सन के अंदर ये ग्रो होना चाहिए, क्योंकि ये सनी डेज में ही हम एक्टिविटी कर सकते हैं। और इस प्लांट को आपने एक पॉलीथिन इसके ऊपर चढ़ा के उसको अच्छे से बाँध देना है, और जो दूसरी पॉलीथिन है उसको ऐसे ही बाँध देना है, और दोनों पॉलीथिन्स को, अ, सन के अंदर रखना है। ठीक है, सन में रख, मतलब धूप में रखना है। ठीक है, ओके। तो जब आप धूप में रखेंगे तो क्या होगा, देखिए लिखा है आफ्टर अ फ्यू आवर्स, कुछ घंटे बाद, observe the inner surface of the covers and what do you see, are there any droplets of water? तो इसका आंसर है yes. And how do, how do you think you, how do you think they got there? ठीक है, तो पानी है, अच्छी बात है, लेकिन ये आया कहाँ से है?
है। So don't forget to remove the polythene bag after the activity. तो जो पॉलिथीन आपने चढ़ाई हुई है ना प्लांट के ऊपर, एक्टिविटी के बाद उसे हटाना ना भूलें, क्योंकि अगर आपने नहीं हटाया तो बेचारा प्लांट शहीद हो जाएगा। ठीक है, आपकी छोटी सी एक्टिविटी के चक्कर में एक प्लांट शहीद हो जाएगा। So don't forget to remove the polythene after the activity. Clear? Okay, आगे बढ़िए। आगे लिखा है बच्चों कि water comes out of leaves in the form of vapour by the process called transpiration. ठीक है, क्या प्रोसेस है? ट्रांसपिरेशन। तो ये ट्रांसपिरेशन एक ऐसा प्रोसेस है जिसके थ्रू what, जिसके थ्रू प्लांट एक्सेस वाटर को बाहर फेंक देता है, बाहर निकाल देता है। ठीक है, and plants release a lot of water into the air through this process, and we will learn more about this in chapter 14. तो chapter 14 में दोबारा हम ट्रांसपिरेशन के बारे में पढ़ेंगे, सीखेंगे, जानेंगे। ओके, आगे देखते हैं। आगे लिखा है कि why did we tie a cover around the leaves and would we have seen the water, uh, आगे क्या लिखा है? ओके, आगे लिखा है, uh, evaporate if we had not tied a polythene cover. तो अगर हमने ये पॉलिथीन कवर नहीं देखा होता तो क्या हमें वो पानी दिखता? बिल्कुल नहीं दिखता, क्योंकि वो तो फिर वाटर वेपर की फॉर्म में था, वो एटमॉस्फेयर में मिक्स हो जाता। What makes the water appear on the polythene bag? Uh, क्योंकि हमने उसे टाई अप कर रखा है, उसके पास स्पेस ही नहीं है, तो वो वाटर वेपर, uh, जब, uh, कूल पॉलिथीन से टकराएगी तो वापस से वो कंडेंस हो जाएगी, यानी वेपर पानी में बन जाए, बदल जाएगी, और वही ड्रॉपलेट हमें नजर आ रही है, जैसे कि सर्दियों में नजर आते हैं छोटी-छोटी बूंदें, ठीक है, जिसे हम ओस कहते हैं। So in chapter 5 we noticed water changing into different forms in some of our activities. Can you think of these and name the process that makes water drops appear on the polythene cover? तो वो तो मैंने अभी बताया, कंडेंस यानी कि कंडेंसेशन। तो condensation is the process, uh, by which we are able to see the dr-, water droplets. Okay, आगे लिखा है leaves also have another function, let us study this. तो एक फंक्शन तो ये हो गया कि वाटर निकालने का काम करती हैं लीव्स, यानी कि जो एक्सेस वाटर है उसको लीव्स ट्रांसपिरेशन के थ्रू बाहर निकाल देती हैं। और एक दूसरा फंक्शन अब हम परफॉर्म करने जा रहे हैं, उसके लिए एक एक्टिविटी है, एक्टिविटी 5। तो देखते हैं दूसरा क्या फंक्शन है जो हमारी लीव्स, plants की लीव्स परफॉर्म कर रही है। Uh, we would require a leaf, spirit, a beaker, test tube, burner, water, a watch glass and iodine solution for this activity. तो जो जो चीजें चाहिए वो मैंने आपको सारी बता दी हैं। अगर एक्टिविटी करना चाहते हो तो आपके पास ये चीजें होनी चाहिए। एक लीफ, एक स्प्रिट, स्प्रिट एक, अ, सोल्यूशन होता है, लिक्विड होता है, a beaker, test tube, burner, ठीक है, गर्म करना पड़ेगा पानी, वाटर, अ वॉच ग्लास जिसके ऊपर रख के आप देखेंगे, आयोडीन सॉल्यूशन, ये भी एक केमिकल है फॉर दिस एक्टिविटी। तो अगर ये सारी चीजें हैं तो ये एक्टिविटी की जा सकती है। आगे देखिए, आगे लिखा है take a leaf in a test tube and pour spirit to completely immerse the leaf. समझ में आया? तो आपने पत्ती लेनी है और उसको पूरी तरीके से डुबो देना है स्प्रिट में। इसके बाद क्या होगा, इसके बाद क्या होगा बताते हैं क्या होगा इसके बाद। आ, लेकिन बताने से पहले एक नोट लिखा है, वो पढ़ना जरूरी है आपके लिए। देखो क्या नोट है। नोट ये है कि since the activity involves the use of spirit and heating, it is advised that it is demonstrated by the teacher in the class. ओ, यानी कि ये काम आपको नहीं करना है, टीचर को करना है, वो आपको दिखाएँ तो ज्यादा अच्छा है। ठीक है, रीजन क्या है, क्योंकि इसमें स्प्रिट है और इसमें हीटिंग भी इन्वॉल्व है, तो ये काम आप खुद नहीं कर सकते, ये आपके लिए ठीक नहीं है। It is little bit risky. Okay, so don't do this activity on your own. But हाँ, कोई बड़ा करके दिखा रहा है, अच्छी बात है, देखो। ओके, बाकी तो मैं यहाँ आपको इतने अच्छे से समझा दूँगा कि आप बिना एक्टिविटी करे ही सारी इंफॉर्मेशन आप ले सकते हो। सुनो ध्यान से। Now place the test tube in a beaker half filled with water. Heat the beaker till all the green color from the leaf comes out into the spirit in the test tube.
ठीक है, and take out the leaf carefully and wash it in water, place it on a watch glass and pour some iodine solution over it. तो जो लीफ हमने ली थी, जो पूरी तरीके से डूबी हुई है स्प्रिट में, उसके बाद हमने उसे गर्म किया। गर्म करने के बाद जो ग्रीन कलर था वो सारा, अ, उसका बाहर आ गया। उसके बाद हमने लीफ को निकाल के पानी से धोया। पानी से धोने के बाद लीफ को हमने वॉच ग्लास पे स्प्रेड किया और उसके ऊपर फिर आयोडीन सॉल्यूशन डाला और उसके बाद क्या हुआ वो हमें आगे बढ़ना है। उसके बाद बच्चों देखो क्या हुआ कि what do you observe, compare your observation with the those done in chapter 2 when you tested food for presence of different nutrients. Does this mean that the leaf has starch in it? तो आंसर होगा यस, क्योंकि जब आप आयोडीन सॉल्यूशन डालेंगे तो ये भी ब्लू ब्लैक कलर वाला जो स्पॉट है वो आ जाएगा, जो chapter 2 में पटेटो के केस में हुआ था। अगर आपने chapter 2 अच्छे से करा है तो आपको याद होगा वो सब, ठीक है। नहीं किया तो दोबारा कर लो, कोई इशू नहीं। ओके, आगे लिखा है in chapter 2 we saw that a slice of raw potato also shows the presence of starch. ठीक है, यही बताया था ना मैंने आपको। Potato gets this starch from their leaves and store it, and leaves prepare the, their food in the presence of sunlight and a green colored substance present in them, और उसे बोलते हैं क्लोरोफिल। यहाँ पे लिखा नहीं है, चलो मैंने बता दिया आपको chlorophyll. And for this they also use water and carbon dioxide, and this process is called photosynthesis. Okay, तो फोटोसिंथेसिस क्या है? वो प्रोसेस जिससे, अ, पत्तियाँ अपना खाना खुद बनाती हैं। हमारा प्लांट खुद अपना खाना बना सकता है और उस प्रोसेस का नाम है फोटोसिंथेसिस। इसके आगे लिखा है कि oxygen is given out in this process, क्योंकि जब plants फोटोसिंथेसिस करते हैं तो ऑक्सीजन उनके पास एक बाई प्रोडक्ट होता है, यानी कि बेकार प्रोडक्ट होता है जिसे वो बाहर रिलीज कर देते हैं, जो हमारे लिए बहुत काम का होता है। The food prepared by leaves ultimately gets stored in different parts of plant. ठीक है, तो वो फ्रूट में हो सकता है, वो रूट में हो सकता है, वो stem में हो सकता है, तो ऐसे अलग-अलग पार्ट्स में ये स्टोर हो जाता है जो फूड प्लांट बनाते हैं फोटोसिंथेसिस से। ठीक है, आगे इसमें लिखा है बच्चों, ओके देखिए क्या लिखा है आगे लिखा है, एक minute, hmm, we have seen that the stem supplies leaf with water. The leaf uses the water to make food. The leaves also lose water through transpiration. And how do the stem and leaves get water? That is where the roots come in. अब बात आती है कि पानी यूज हो गया ट्रांसपिरेशन में, पानी को रिलीज भी कर दिया, लेकिन पानी आया कहाँ से? तो पानी आया प्लांट में रूट के जरिए। तो ये है हमारा नेक्स्ट टॉपिक, दैट इज 7.4 रूट। और क्योंकि टॉपिक चेंज हो गया, टॉपिक नया तो वीडियो भी नया। ओके, तो फिलहाल इस वीडियो में मैंने लीफ के बारे में बताया और लीफ के बारे में आपको बहुत कुछ जानने की ज़रूरत है, तो इस वीडियो को अच्छे से देख लो दो चार बार, जिससे कि पूरा का पूरा लीफ वाला जो कॉन्सेप्ट है वो ढंग से समझ में आ जाए। What is leaf, what is lamina, what is vein, what is midrib, what is petiole, what is stem, ठीक है, दिस दैट, सब कुछ समझ आया। तो अच्छे से स्टडी करो और उसके बाद जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और फिर करेंगे रूट। ओके, थैंक यू।